Welcome to ABC Kampus. आज हम Books of Prime Entry के टॉपिक में Introduction उसका डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारी जो six Books of Prime Entry होती हैं उन्हें हम Books of Original Entry भी कहते हैं, तो उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो बेसिकली तीन एंगल्स हमें कवर करने हैं कि ये Books of Prime Entry होती क्या हैं, इनको मेंटेन करने की रीज़न क्या है, हम डायरेक्टली ट्रांजैक्शंस लेजर में क्यों नहीं ले जाते, इस स्टेप की इंपॉर्टेंस क्या है, और तीसरी चीज़ ये कि इन कौन सी ट्रांजैक्शन कौन सी बुक के अंदर रिकॉर्ड होगी और उसका रेलिवेंट सोर्स डॉक्यूमेंट क्या होगा। तो सबसे पहली बात तो ये कि तमाम ट्रांजैक्शंस को एक ही जगह पर रिकॉर्ड करने के बजाय हम उनको थोड़ा सॉर्ट कर देते हैं, यानी अलग-अलग कर देते हैं और फिर उनको different Books of Prime Entry में रिकॉर्ड करते हैं। इन्हें Books of Original Entry भी कहा जाता है। रीज़न ये कि फर्स्ट टाइम जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो रही होती है, अब ट्रांजैक्शन वैसे तो सोर्स डॉक्यूमेंट पे रिकॉर्ड होती है, जैसे अगर एक चेक इशू किया है तो चेक पे डिटेल्स मौजूद हैं, इन सेल्स की है तो सेल्स की इनवाइस पर डिटेल मौजूद हैं, लेकिन ये कि जो डबल एंट्री सिस्टम के अंदर जो फर्स्ट प्लेस जहाँ पे रिकॉर्ड हो रही होती हैं वो बुक ऑफ Prime Entry कहलाती हैं। तो इंफॉर्मेशन कहाँ से लेते हैं हम इसमें? सोर्स डॉक्यूमेंट से, और उसके बाद यहाँ रिकॉर्ड करते हैं। अच्छा, अब इन्हें सॉर्ट कर देते हैं, इनफैक्ट सिक्स बुक्स हम बना देते हैं। तो सॉर्ट करने का फ़ायदा ये होता है कि ट्रांजैक्शंस कैटेगरी वाइज अलग-अलग हो जाती हैं और फिर आगे उनको प्रोसेस करना अलग-अलग और उनको फिर आगे रिकॉर्ड को मेंटेन करना हमारे लिए आसान हो जाता है। तो हमें in fact efficient processing of transaction एक Accounting सिस्टम में, अ, हमारे लिए पॉसिबल हो जाती है। सिक्स मेन बुक्स हैं Prime Entry की और उनको हम अपने सामने लिख लेते हैं। सबसे पहली और बहुत ही कॉमन, अ, जो बुक ऑफ Prime Entry की बुक है वो है कैश बुक, और इसके साथ बाज़ औक़ात एक पैटी कैश बुक सपोर्ट के अंदर मौजूद होती है और कुछ ऑर्गेनाइजेशन नहीं यूज़ करती और कुछ ऑर्गेनाइजेशन यूज़ कर लेती हैं। जितनी भी हमारी कैश ट्रांजैक्शन हैं वो कैश बुक के अंदर ही रिकॉर्ड होंगी। तो ये हमारी फर्स्ट बुक है। जितनी भी हमारी ट्रांजैक्शन हैं वो कैश बुक के अंदर ही रिकॉर्ड होंगी। इवन कैश सेल्स, अब आप आगे देख रहे हैं सेल्स डे बुक लिखा हुआ है, सेल्स डे बुक में कैश सेल्स रिकॉर्ड नहीं होगी। पहली इंपॉर्टेंस कैश को देनी है। कैश सेल्स हुई है तो उसमें कैश को फोकस करना है, सेल्स को फोकस नहीं करना। तो कैश सेल्स कैश बुक में रिकॉर्ड होगी। क्रेडिट कस्टमर्स, उन्हें पहले हमने क्रेडिट पे सेल की थी, फिर वो बाद में हमें पैसे भेजते हैं, वो भी कैश बुक में रिकॉर्ड होगा। परचेजेज हम करते हैं कैश पे, वो भी कैश बुक में रिकॉर्ड होंगी। सप्लायर्स को बाद में पेमेंट करते हैं, वो भी कैश बुक में रिकॉर्ड होगी। एक्सपेंसेस की पेमेंट करते हैं, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब कैश में जो पेमेंट हो रही है वो कैश बुक के अंदर ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी। इसमें जो हमारे पास सोर्स डॉक्यूमेंट होता है, जब हम बैंक के थ्रू पेमेंट कर रहे होते हैं तो चेक्स की कॉपीज़ हैं, जैसे कस्टमर ने चेक दिया तो उसकी कॉपी है, उससे देख के भी किस कस्टमर ने चेक दिया, किस अमाउंट का था, किस डेट का था, उस हिसाब से रिकॉर्ड कर लेते हैं। काउंटर फॉइल्स होते हैं, जो हमारी चेक बुक होती है उसमें से चेक पे को तो हम काट के दे देते हैं, अ, अपने सप्लायर को जिसको हमने पेमेंट करनी होती है। उसके साइड पर एक छोटा सा पोर्शन होता है चेक बुक में, उसे काउंटर फॉइल कहते हैं। उस पर हम डिटेल लिख लेते हैं। चेक जब बनाते हैं तो साथ ही उस पर भी सेम डिटेल मेंशन कर लेते हैं कि डेट, किस पार्टी को इशू किया, कितनी अमाउंट का इशू किया, तो वो काउंटर फॉइल से डिटेल लेकर भी चीज़ की जाती है। फिर कुछ ऑर्गेनाइजेशन अगर साथ के साथ अपना डाटा चेक का सही ना मेंटेन कर रही हो तो बैंक स्टेटमेंट से देख लेते हैं, दूसरी रिसीट्स और जो डाटा मौजूद होता है।
वाउचर वगैरह, उनसे भी रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो ये सबसे पहली तो हमारी जो रेलिवेंट है वो बुक कैश बुक की है। अब उसके बाद हम चार बुक्स को ज़रा एक साथ पढ़ते हैं, बुक नंबर 2, 3, 4, 5 को। इसमें जितनी भी ट्रांजेक्शन होंगी वो क्रेडिट पर होंगी, क्योंकि कैश ट्रांजेक्शन होती हैं तो वो कैश बुक में आ जाती। इसमें जो ट्रांजेक्शन होंगी वो इन्वेंट्री आइटम्स यानी गुड्स से रिलेटेड होंगी, और ये ट्रांजेक्शन हम अपने कस्टमर्स और सप्लायर्स के साथ कर रहे होंगे। अगर ऑनर ने गुड्स की ड्राइंग कर ली है या इस तरह से कुछ और काम हुआ है तो वो, अ, इनमें रिकॉर्ड नहीं होगा। इनमें वही ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होंगी जो कस्टमर और सप्लायर के साथ हों, इन्वेंट्री की ट्रांजेक्शन हों और क्रेडिट पर हों। तो उसके बाद इसमें बड़ा सिंपल है कि सेल्स डे बुक, जिसे सेल्स जर्नल भी कहते हैं, इसमें सेल्स की ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड की जाती हैं जब हम इन्वेंट्री आइटम सेल करते हैं ऑन क्रेडिट टू कस्टमर्स, और सेल्स इनवाइसेस जो हम कस्टमर को इशू करते हैं वो इसमें सोर्स डॉक्यूमेंट होता है। सेल्स रिटर्न डे बुक में भी सेम क्रेडिट, रिटर्न वाले आइटम कस्टमर से रिलेटेड, और इसमें क्रेडिट नोट्स जो हम इशू करते हैं कस्टमर को वो हमारा सोर्स डॉक्यूमेंट होता है। अच्छा, इसको हम डिस्कस करेंगे बेसिकली बाद में थोड़ा सा जब हम Accounting फॉर सेल्स पढ़ेंगे कि क्रेडिट नोट्स इनफैक्ट क्या होते हैं। एक किस्म का आप इसे यूँ समझ सकते हैं जैसे सेल्स इनवाइस, एक किस्म हम कस्टमर को कह रहे होते हैं कि इतने पैसे आपने हमारे देने हैं, हमें दें, इनवाइस इशू कर रहे हैं, तो क्रेडिट नोट इसका अपोजिट होता है कि हम उसे कह रहे होते हैं कि हम आपको क्रेडिट कर रहे हैं, अब इतने पैसे आपने हमें नहीं देने क्योंकि आपने चीज़ें वापस कर दी हैं। अच्छा, इसी तरीके से फिर हमारे पास परचेज डे बुक है। तो जब हम इन्वेंट्री आइटम की परचेजेस करते हैं क्रेडिट पर सप्लायर से, इसमें जो सप्लायर की तरफ से हमें परचेज इनवाइसेस मिलती हैं वो हमारा सोर्स डॉक्यूमेंट होते हैं। इसी तरह हम उनको चीज़ें वापस कर देते हैं तो परचेज रिटर्न डे बुक में रिकॉर्ड होती हैं। इसको आइटम ऑफ इन्वेंट्री जो हमने वापस कर दिए क्रेडिट सप्लायर को, इसमें यहाँ पर देखें सेल्स में हमने कहा था credit note issued, purchase return में, सेल्स रिटर्न में क्रेडिट नोट इशूड थे, परचेज रिटर्न में क्रेडिट नोट रिसीव्ड होंगे या डेबिट नोट इशूड होंगे, क्योंकि इसमें हमने जिसको चीज़ें वापस की हैं वो हमें एविडेंस के तौर पर क्रेडिट नोट देगा कि उसने हमारा बैलेंस कम कर दिया, क्रेडिट कर दिया, तो ये इंपैक्ट आएगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ और आप नोटिस करें कि सेल्स रिटर्न डे बुक को रिटर्न इनवर्ड जर्नल कहा गया और परचेज रिटर्न डे बुक को रिटर्न आउटवर्ड जर्नल भी कहते हैं। सेल्स रिटर्न वाले को रिटर्न इनवर्ड इसलिए कहते हैं कि चीज़ें रिटर्न होकर हमारे पास आती हैं, इनवर्ड आती हैं, और परचेज रिटर्न वाले को हम रिटर्न आउटवर्ड कहते हैं क्योंकि चीज़ें रिटर्न होकर हमारे पास से बाहर सप्लायर की तरफ वापस जाती हैं। तो ये एंगल है। ये जो चार बुक्स हैं ये अलग से आपने देखनी है। और ये यानी इनमें सिमिलर नेचर है कि इन चारों में जो कॉमन पॉइंट्स हैं वो क्या हैं कि ये क्रेडिट ट्रांजेक्शन होंगी, ये इन्वेंट्री के आइटम की ट्रांजेक्शन होंगी, ये कस्टमर और सप्लायर्स के साथ होंगी। इन चारों में डिफरेंट क्या है? Sales, sales return, purchase, purchase return. तो अकॉर्डिंग टू नेचर ऑफ के गुड्स के अंदर, अ, किसके साथ, सप्लायर के साथ ट्रांजेक्शन हो रही है तो परचेज या परचेज रिटर्न, और कस्टमर के साथ हो रही है तो सेल्स या सेल्स रिटर्न। इसके बाद आखिरी हमारे पास बुक ऑफ Prime Entry है जिसे हम कहते हैं जर्नल जर्नल। इसमें तमाम बाकी जो ट्रांजेक्शन जो पहली पांच में रिकॉर्ड नहीं हुई वो जर्नल जर्नल में रिकॉर्ड होंगी। अब इसकी एक एग्जांपल जो बहुत कॉमन है, वैसे आगे जैसे जैसे हम पढ़ते रहेंगे बहुत सारी एग्जांपल्स आएंगी, लेकिन अभी एक बेसिक लेवल पर जो एग्जांपल है वो है non current asset bought on credit. अब देखें ये ट्रांजेक्शन क्रेडिट पर है, इसका मतलब है कैश बुक में तो रिकॉर्ड नहीं हो सकती। नॉन करंट एसेट की है, इन्वेंट्री से रिलेटेड नहीं है, तो इन चार बुक्स में भी रिकॉर्ड नहीं हो सकती। तो फिर कहाँ रिकॉर्ड करेंगे? जर्नल जर्नल में रिकॉर्ड करेंगे। तो इन ट्रांजेक्शन के लिए भी जो रेलिवेंट इनवाइस है खरीदने की, कोई बिल है, कोई और रेलिवेंट ऑथराइज डॉक्यूमेंट है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करने के लिए। सो, इस पर अभी हम एक क्वेश्चन के ऊपर भी वीडियो डालेंगे छोटी सी, जिसमें हम, अ, ट्रांजेक्शन्स लिखेंगे सामने और उसमें आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सी ट्रांजेक्शन किस बुक में रिकॉर्ड होनी चाहिए, और उसमें यही रूल अप्लाई करेंगे। अगर हम इसको समराइज करें तो तीन पॉइंट्स हैं, तमाम कैश ट्रांजेक्शन कैश बुक में, उसके बाद इन्वेंट्री की क्रेडिट ट्रांजेक्शन जो कस्टमर सप्लायर के साथ हैं वो sales day book, sales return day book, purchase day book, purchase return day book में, और जो बाकी बच जाएंगी तीसरे नंबर पे वो ऑल अदर ट्रांजेक्शन हम जर्नल जर्नल में रिकॉर्ड करेंगे। So that's all for today, have a good day.